Hello and Welcome friends OpenOffice Calc सीथने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्रावर करता हूँ और आज ही ये वीडियो OpenOffice Calc की है तो यहां पर OpenOffice Calc इंस्टॉल्ड है 4.1.11 यह मैंने इंस्टॉल किया है इस पर double क्लिक कर देता हूँ ताकि यह उपन दिजा है अब जैसे यह OpenOffice Calc ओपन होगा तो इस पर हम काम करेंगे OpenOffice Calc जो है एक सॉफ्वेर है और OpenOffice सॉफ्वेर पैकेज के अंदर आपको बहुत सारे सॉफ्वेर देखने को मिलते हैं जैसे कि आप जानते ही है तो यह देखिए यह OpenOffice ओपन हो रहा है यह देखते हैं अब यहां पर मैं आपको दिखाता हूं कि कौन को से सॉफ्वेर आपको इसमें देखने को मिलते हैं तो पहला देख सकते हैं text document है, पिर spreadsheet है फिर presentation है drawing है, database है और formula है तो यह जो formula है यह related to text document है ज़्याना कि MS Word जैसा software है उसे हम text document के नाम से जानते हैं इसमें दूसरा spreadsheet जो है जिस्का क्या हम यूज करने जाना है हमी यह जो है excel जैसा software है तीसरा presentation PowerPoint जैसा software है और ड्राइंग रिलेटेट टू टॉकुमेंट है और इसके बाद डेटाबेस है तो डेटाबेस जो है एक प्रकार का MS Access जैसा सॉप्वियर है ठीक है तो अभी हम अभी स्प्रेडशीट की बाप करेंगे तो क्लिक कर देते हैं तो यह देख सकते हैं यह कुछ इस तरीके से अपके सामने आजाती है ठीक है फॉर्मूला लगाने का तरीका बिल्कुल वही है जो आप लगाते थे पहले एक्सल में बिल्कुल वैसे ही यहां पर भी फॉर्मूल नहीं पर आपको लगाना क्यो लाूतार इसना है कि आपको यह फॉर्मूला लगा रहा हूं क्या है तो यहां पर हुआ है जुन देना है न अब यहां पर इसको क्या करना है यहां करना होगा क्योंकि यह हमने लगाया है तो यह बार-बार चेंज हो जाएगा यहां पर पूरे डेटा को कर लेना है तो यहां पर पूरे डेटा को कर लेना है तो कंट्रोल यह करेंगे आपको पूरा पीश सेलेक्शन में आजाएगा ठीक है और ऐसे क्लिक करते हैं तो आपका पूरा डेटा भी सेलेक्शन में आता है पूरा पिश सेलेक्शन में नहीं आता है यहां पर पूरा डेटा कर लिया सेलेक्ट और कहा जाना है आपको यहां बनाना है यह दिख आप insert tab पर जाना है क्योंकि आप excel भी यूज़ करते हैं तो वहाँ पर भी आप insert tab नहीं जाते हैं यहांप आपको मिल जाता है चार्ट तो चार्ट पे चले जाएए सीधा सीधा जैसे ही चार्ट पे जाएंगे तो एक जो भी आपको चाहिए, यहां से ले सकते हैं, तो यह कॉलम चाहिए, अब यहां से नेक्स्ट कर ये, यहां पर अलग लग आपको यह दिखाई पड़ा है, जैसे data series in row चाहिए, data series in column, चाहिए, क्या चाहिए, कैसा चाहिए, बोड देख लिएए, फिलाल मैं column ही रखता हूं, next पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, और next पे क्लिक करके फिर next पे क्लिक करता हूँ, यहां पर title अगर डाल सकते हैं, ठीक है, यहां सिर्ट Amenow, तो इन सब से सब चलम इसक्राइब तोटल वाला यह जो बना हुआ ना यह जो खंबा दिख रहा है आपको फिलर दिख रहा है यह टोटल वाला है ठीक है तो इसी तरीके से आप चार्ट डिजाइन कर सकते हैं चार्ट डिजाइन करना बहुत इसी है ओपन आफिस कैल्प में और यह तो एक छोटा सा है एक बताने के लिए तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आपके शेयर करें तैंक्यू पर वाचिंग देस वीडियो